साथियों बाम्सेप एवं राष्ट्रिय मुलिनिवासी संगका अड़तिस्वा संयुक्त राष्ट्रिय अदिवेशन आज 25 दिशंबर से वर्चियल रूप से शुरू होने जा रहा है इस अदिवेशन में आये हुए सभी डेलिगेट साथियों का एवं इस अदिवेशन में वर्चियल रूप में सम्मिलित होने वाले सभी साथियों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ बामसेप एवं रास्टिय मुलिनिवासी संग का ये जो वर्चिवल अड़तिस्वा संयुक्त रास्टिय अधिवेशन संपन्न होने जा रहा है इस अधिवेशन को केंद्र सरकार के तीन कुरुशी कानुनों को निरस्ट करने की लड़ाई में जो किसान साथी शहीद हुए उन जाबाज अंदोलन कारी साथियों को किसान अंदोलन में जो शहीद हुए शेकडो किसान साथी है उन साथियों को ये बामसेप येवम रास्टिय मुलनिवासी संग का अड़तिस्वा रास्टिय अधिवेशन समर्पत किया जा रहा है उन साथियों को अभिवादन के रूप में उन साथियों को नमन करने के रूप में ये जो अधिवेशन है ये तीन दिन का अधिवेशन उन शहीद किसानों को समर्पत किया जा रहा है इस अदिवेशन का उदगाटन सत्र जो है वो हम अभी शुरू करने जा रहे हैं इस अदिवेशन के उदगाटन सत्र में हमारे साथ हैं उदगाटक मान्यवर इंजिनियर शाम सिहं कमबोज सहाप ट्रस्टी एवं ट्रेजरर दो आस्ट्रेलियन सीक असोशेशन आस्ट्रेलिय से इसके साथ-साथ इस अधिवेशन में अतिती के रूप में हमारे साथ है मान्यवर इंजिनियर मान्यवर जस्टीस विरेंदर सिह यादव सहाप पुर्व नियाधिश उच्चे नियालय इलाहबाद से इसके साथ-साथ इस अधिवेशन में उपस्तीत है मान्यवर पुर्निम करता बामसे नई दिल्ली से है इस अरिवेशन में हमारे साथ है मान्यवर विलास खराद सहाब रास्टिय महासचिव भारत मुक्ति मोर्चा एवं इस अरिवेशन में हमारे साथ है मान्यवर नीशा मेश्रा मैडम रास्टिय महासचिव बहुजन मुक्ति पार्टी सभी अनुरोद करता हूँ कि वो मंच पर आए और अपना स्थान ग्रहन करे अभी इस अडिवेशन की उद्धाटन सत्र की शुरू में मैं इस अडिवेशन का प्रास्तवी करने के लिए राश्टी अध्यक्ष बामसेप मान्यवर वामन मेश्राम सहब को आमंत्रित करता हूँ वो इस अडिवेशन का प्रास्ता भी करे मान्यवर वामन मेश्राम सहब साथियो बामसेप यवम राश्टिय मुल्निवासी संग का संयुक्त 38 वा राश्टिय अध्यवेशन आज हो रहा है और इसकी शुरुवात हो रही है उद्गाटन सत्र चल रहा है इसके पहले कि उद्गाटन उद्गाटक के द्वारा उद्गाटनिय भाशन के माद्यम से शुरू हो मैं प्रास्ताविक में कुछ बाते आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ सत्यो थर्टी एटवा रास्तियस्तर का संयुक्त रास्तिय दिवेशन हो रहा है और हमारे रास्तिय दिवेशन लगातार हो रहे हैं विदाउट एनी इंटरेप्शन किशी प्रकार के अवरोज से संगटन के द्वारा ये हर साल रेगुलर हो रहे हैं और किये जा रहे हैं ये वैसे सामान्य घटना नहीं है और हर साल होने वाले अदिवेशनों के माध्यम से हमने हमने अपनी शक्ति को रास्तियस्तर पर लगातार बढ़ाने का काम किया है आज ये बढ़ता हुआ जो कारवा है ये कहां तक पहुँचा है ये भी जानने और समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जब उत्तरपदेश में काशिराम जी ने मुलायम सिंग यादों को मुख्यमंत्री बनवाया था उस समय बामसे तेरा स्टेट में और एक सो चाली जिलो में उसका ढाचा उपस्तित था मुबाइल को आप साइलेंट मोल पर रखो इतना भर राचा था तो आज 31 राज्यों में 567 जिलों में चार हजार से ज्यदा तशिलों में 22 अज़ार से ज्यदा ब्लोग में और 4.5 लाग से ज्यदा गाओं तक संगाटन का भोगुलिक नेटवर्क फैला हुआ है और धाई हजार से ज्यदा जातियों के लोग इस संगाटन में काम करते है शडूल कास के लोग इस संगधन में काम करते हैं मोस्ट बैकवर्ड शडूल कास के लोग इस संगधन में काम करते हैं एक्स्ट्रीम बैकवर्ड शडूल कास के लोग इस संगधन में काम करते हैं शडूल ट्राइब के लोग इस संगधन में काम करते हैं मोस्ट बैकवर्ट शडू ट्राइब के लोग इसमें काम करते हैं। नॉमेडिक ट्राइब के लोग इस संगठन में काम करते हैं। MBC के लोग इस संगठन में काम करते हैं। OBC के लोग इस संगठन में काम करते हैं। यह SCST OBC के इस सारा डाटा मैं आपको सोशल नेटवर्किंग के तहद बता रहा है। और इन से कनवर्टेड मुसलीम, सीख, इसाई, बुदीष्ट, जैन, लिंगायत। यह भी लोग काम करते हैं। इतने सारी लोग काम करते हैं। तो यह कोई सामाननी शक्ती में रुपांतरन नहीं हुआ है। यह बहुत बड़ी शक्ती में रुपांतरित हो गया है। और यह लगातार जह हम लोग प्रयास कर रहे हैं। उस प्रयास का ही नतीजा है। के इतनी बड़ी संगची शक्ती उभर कर आई है। बनाई गई है। योजना बना कर हम लोगों ने इसको किया है। तो उस प्रक्रिया में संगटन का बहुत भारी रोल रहा है अदिवेशनों का। और यह अदिवेशन है। और यह अदिवेशन हम लोगों को पिछले साल भी वर्चुल करना पड़ा। इस साल भी पिछले साल तो बिमारी की वज़े से करना पड़ा। इस साल हम बिमारी की वज़े से नहीं कर रहे हैं ऐसा नहीं बिमारी की वज़े से नहीं बलके कि हमारे अंदोलन ने ये निर्णे लिया है कि हम सवैधान के दाएरे में रहे कर काम करेंगे उसके तहत जब उत्तरपदेश की एकत्तीस पार्टिया शडूलकास, सेडूल ट्राइप, माइनोरिटी, OBC की पार्टिया उनके नेता राष्टिय अद्धिक्स मिलने के लिए आए और कहने लगे कि आप हमारा चुनाओं में ने दृत्व करिये तो हमने उनको कहा कि भी हम तो राजनीतिक दल के सदश्य नहीं है, मेंबर भी नहीं है, मारी कोई पार्टी भी नहीं है तो हमने राजनीतिक हस्तक्षेप करने के मकसद से इस बिंति को श्विकार किया और सोचा कि सविधान के दायरे में रहकर कारिय करने की जो हमारी कारिय प्रणाली है, उसमें राजनीतिक हस्तक्षेप करना गैर सविधानिक है क्या? अमारे लिए सवाल पूझा है तो शानमीन के बाद पता चला कि राजनीतिक हस्तक्षेप करना अहर नागरिक का लोकतांत्री अदिकार है, सविधानिक अदिकार है तो हम कोई गयर सवाइधानिक काम नहीं कर रहे हैं, सवाइधान के तहत ही काम कर रहे हैं, इस से हमारे अंदुलन की विधान सभा के अधीन, जो कानून बनाए जा रहे हैं हमारे लोगों के खिलाप में, को रोक लगाने का काम भी कर सकते हैं। तो हम लोगों ने उस अस्तक्षेप को श्विकार किया और उसके तहत नव अक्टूबर को लखनों के रमाभाई मायाम बेटकर मैदान में बड़ी रेली की। वो इतनी बड़ी रेली थी कि मायावती ने जो कारेकरम हमारे कारेकरम में लोग नहीं जाने चाहिए, वो इतनी डरी हुई है, तो जो डरा हुआ होता है, वो मरा हुआ होता है। और जो मरा हुआ होता है, मैं आपको बता दू, वो जिन्दा नहीं होता है। क्योंकि यह भी बताना जरूरी है, ऐसा मुझे लगता है, कि जो मरा हुआ होता है, वो जिन्दा नहीं होता है। और इसके बावजूद भी अगर कोई हल्चल कर रहा है तो वो मरे हुए आदमी की हल्चल है, उसको ज्यादा एहमियत देने की जरूरत नहीं है। मैं कह रहा था कि मायवती को इस चुनाव में साथ आट परसेंट वोट पढ़ेंगे। मैं ऐसा कह रहा हूं। मुझे आज सवेरे आकर किसी ने कहा कि सी वोटर सर्वे वालो ने ये कहा कि साथ आट परसेंट मायवती को पढ़ेगा। किसी ने पता ने मेरी बात उनको बता दिया होगा देशमुक को। क्यों इतना कम पढ़ेंगे वोट साड़े बाइस परसेंट मायवती को वोट पढ़े पिछले विदान सभा में। वो साथ आट परसेंट क्यों पढ़ेंगे कम वो यह बात सी वोटर वाले बता नहीं रहें कि क्यों कम पढ़ेंगे। वो यह नहीं बता रहें कि यह मायवती का वोट शेप्ट हो रहा है यह नहीं बता रहें। मायावती का वोट बीजेपी की तरफ जा रहा है यह भी नहीं बता रहे हैं मायावती का वोट कॉंग्रेस के तरफ जा रहा है यह भी नहीं बता रहे हैं बलकि कांग्रेस का से परसेंट बता रहे हैं इस बीचिके पिरेड में उन्होंने ही सी उटरवन निफिंटाया था तो यह overcrow मॅर छियर बताया तो इसका मतलब कअंगरेस के तरफ भी नहीं जा रहे हैं है रहा है दो तो यह वो नहीं बता रहे कि समाजवादी के तरफ जा रहे है हैं वागातो यहीद्च वाली कि तरफ जा रहे हैं आईसा बता रहे है अ гр év थैस्ट सब्सक्ष नियुकिंत किया पाज़ने बता था कि समाज वादियों 72 परशेंट पडेंगे समाजवादी मासि की थना सब्सक्रण घृवा जय तो इसलों तो कही न कही तो जा रहे है नाम लेने को क्यों शरम लग रही है सी वोटर वालों को कि वही एफेक्टल तो नया डेवलप हो गया वामनमिजराम का एक पत्रकार ने मुझे पूछा कि आपकी सीटे कितनी चुनकर आएगी मैंने का मैं तो कोई भविश वक्ता नहीं हूं मगर ह हमारा हमारी है दो ताक्ते हैं एक है हमारी हमारा उपईगिता मुल्य जिसके तहत हमारे वो ट्रांसपर करवा कि सीटों को जितवाया जा सकता है यह हमारे उपईगिता मुल्य है जिससे दूसरों की और हमारी सीटे जितवाई जा सकती है दो, एक है मैंने का हमारा उपद्रव मुल्य, उपद्रव करने की हमारी क्षमता, ये हमारे आंदुलन्ने हासिल कीवी चक्ति है, सामानने बात नहीं है ये, की हमने अगर मान लोता ही गए, फला फला को हरवाना है, उदारन देता हूं, दिल्ली में हरी किशनलाल भगत, हके यल भगत, कॉंग्रिस के प्रदेश अद्यक्ष हुआ करते थे, उसको अन क्राउन किंग बोलते थे, दिल्ली, अन क्राउन किंग, यह राजा है केवल क्राउन नहीं है, राज मुखट नहीं है, बाकी राजा है, ऐसा बोलते थे, तो काशिराम जी ने कहा, क्या यह चुनाव में मैं वो राजा कैसे चुनाव जीतता है, देखता हूं, तो उन्होंने फॉर्म भरा, अगे ने, कहें, एच्केल भगत, कारेकरता ने पूचा, कहां लड़ोगे आप, जहां एच्केल भगत लड़ेगा, वही मैं लड़ूगा मैं डिसाइड ने करूंगा, कहा लड़ूगा, जहां एच्केल भगत लड़ेगा, वही मैं लड़ूगा, ऐसी हुआ, फार्म भरा और एच्केल भगत कु मालूम हो गया कि काशिराम जी लड़ रहे हैं, तब उनको पता जाब, चुनाव हम जीत नहीं सकते, इमीजिट आद कि आपको क्या चाहिए, कितना चाहिए, बोल दीजिए क्यावल, बस इसमों से निकाल दीजिए, तका कि नहीं, हमको बोलना नहीं है, चाहिए नहीं है, हमारे पाद चने खाने के लिए भी नहीं है, मगर ये नहीं चाहिए, तो क्या चाहिए, ये च्केल भगत को हरवाना, यह चाहिए, बगत जी को बोलिए दे सकते हो क्या है, यह तो वो दे नहीं सकते, जो दे नहीं सकते हैं, फिर बात करने का कोई मतलब नहीं है, चुनाव होगा, और फिर उस समय काचराम जी को उट का चुनाव निशान मिलाते हैं, और एचकेल बगत चुनाव में हार गए, क्योंकि काचराम जी वह चुनाव जीतने के लिए लड़े नहीं थे, वह इसको हर्वानी के लड़े थे, और एचकेल बगत चुनाव हार गए, हारनी के बाद जानते हो क्या हुआ, जो उस व्यक्ति का सूरज अस्त हुआ, वो अल्ला को प्यारे हो गए बाद में, फिर दुबारा, कभी उटके ख़ड़े ने हुए है। तो मैं पत्रकारों को कहा, उपद्रो मुल्य क्या होता है, यह समझाने के लिए उधारन दे रहा हूं। जहां अमारी इच्छा हुए अहां पीजेपी को हरवाएंगे, जहां अमारी इच्छा हुए और किसी को हरवाएंगे। यह हमारा, यह रनीति मामला है, यह रनीतिक है, यह दावपेज वाला मामला है। हमारे आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए जो करना जरूरी होगा सब करेंगे। तो हमारा संगतन शक्ति का काम यहां तक आगे बढ़ चुका है। तो हम लोग अभी आने वाले समय में तीन बड़े काम जो है, वो हम करेंगे। एक तो जो हमारी सवयधानी का दिकार है, जो जुनोंने खतम करने कोशिश की उनसे सडको पर निप्टेंगे। बख्षेंगे नहीं, निप्टेंगे। निप्टेंगे समझ रहे ना आप लोग, यह हमारा देशी शब्द है। आप इंधि शद्ध नहीं बोल सकता देशी शब्द निप्टेंगे। दूसरा है राजनीतिक तक्षेप, मैं किसी राजनीतिक पर्टे के सदश हूं नहीं, मगर राजनीतिक अस्तक्षेप कर सकता हूं। कोई मुझे यह नहीं कह सकता कि यह काम आप क्यों कर रहे हैं तीसरा है सुप्रिम कोट को आर्टीकल थर्टी टू के तहत जो बहुत सारे पावर दिये गए है उस पावर के तहत हम लोग मामलों को सुप्रिम कोट में लेके जाएंगे जैसे इवियम मशिन का मामला मैं लेकर गया और सारे देज भर में पेपर ट्रेल मशिन लगवाया है मैंने लगवाया तो इस तरह से यह तीन काम है जिसको हम लोग करेंगे तो रास्टिय अधिवेशन करना अब तीसरे नंबर के प्राइरिटी पर आ गया है जो काम हमारा पहले नंबर के प्राइरिटी का आ गया रन्नीती में देखो कितना परिवरतन आ गया है मैं हमारे लोगों को यह बताना चाहता हूं कि हमारे रन्नीती में अभी इतन बड़ा बदलाव आगया कि बामसेव का राष्टी अधिवेशन जो पहले नंबर पर हुआ करता था उसका नंबर अब तीसरे नंबर पर आगया है अब भारत बंद करवाना और राजनीतिक हस्तक्षेव करवाना यह जो काम है और सुप्रेम कोड में केशेश को लेकर लडाना इस हिसाब से अभी यह तिसरे चौथे नंबर की प्रात्यमिक्ता में तो इसलिए अभी हम लोग आने वाले समय में यह जो दस साल है यह दस साल भारत के इतिहास को बहुत जोर तर जोरदार तरीके से हिलाने वाले होंगे बहुत जोरदार तरीके से भारत को हिलाएंगे और सवाइधानिक तरीके से उस काम को अंजाम तक पहुंचाएंगे और आंदोलन को बहुत विशाल आंदोलन में रुपांतरित करेंगे प्रास्ताविक में यही बताना चाह रहा था कि अब बामसेप का राष्ट्री अदिवेशन प्राथमिक्ता में नहीं रहा है अब हम आगे बढ़ रहे हैं अभी बामसेप संगतन बनाने का काम हम करने वाले नहीं हैं है बामसेप संगतन अभी अपने जो उसकी अपनी ख्षमता है वह उसी आगे बढ़ेगा हम एक्षिन करेंगे उससे हमारा आंदोलन आगे बढ़ेगा आंदोलन आगे बढ़ेगा तो एब हमसे उसके साथ आगे बढ़ जाएगा बहुत सारे नए स्टेट और नए जीले के लोग हमको टेलिफॉन करेंगे कि हम भी करना चाहते हैं हमसे करो हमने क्या रोका हुआ है तो इस तरह से हमको अभी किसी के पास नए जीले में नए स्टेट में जाने की जुरूत नहीं होगी अभी त्री पुरा के लोग हमको टेलिफॉन कर रहे हैं आसाम से आगे आओ बोल रहे हैं मैंने का पहले मैं यूपी में तो निपट लू फिर बाद में बाद में वहां आता हूं पहले पूरी ताकत सारे देश की हम लोग यूपी में निपटने में लगे हुए हैं तो और यूपी में अभी गड़बंधन बन चुका है एकतेस पार्टी का ओउएक तालिश पार्टी ओँओं तक उसकी संख्या गई आई तो में तो मां नसीद बावा कि अगर समाज्वादी पार्टी से में लग पो समार्ट को चल लाई है। वारता वो इसी साफ से भी चल रही है एस अरोज निक बोल रहा हूं मोबाइल एस पर बोलो सारे दुनिया वाले देख ले सुन ले हम लोग छुपा कर नहीं कर रहे है काम बहुत राधनीती लोग कहते हैं नहीं छुपा कर करनी चाहिए हां बराबर रहा है इसी लिए मैं ये खुला कर रहा हूं कि तीनों से वारता चल ले क्योंकि लोग तंत्र में समवाद करना सवैदानिक है हम समवाद करने में और फैसले करनों में अंतर कर रहे हैं अभी हम केवल समवाद कर रहे हैं फैसले नहीं कर रहे हैं समवाद के बाद फैसले करेंगे तो समवाद में पता कौँन सा फैसला करना है भी सबसे बात हो रही है। सबी। बैसे हरे और एक बात आप लोग चाहते है कि व मिला। और एक बात आप लोगों को बता सभी लोग चाहते हाँ होना चाहिए मैं सब्सक्राइब उनके साथ होने से तो बड़ा असान हो जाएगा मैंने तो अखिले शादो को मुपर कहा कि अगर हमारा गड़ बंदन हो गया मुख्य मंत्री पद अखिलेजी सील हो गया सील हो जाएगा हो गया फाइनल हो गया केवल रिजल्ट आने की वेटिंग है अभी बहुत सारे छोटे छोटे दलो से समाजवादी निकड़ बंदन किया गयारंटी अभी भी नहीं है क्योंकि अटालीस परसेंट वोड बीजेपी को सी वोटर वाला दिखा रहा है और एकत्तिस परसेंट इसको दिखा रहा है समाजवादी को तो अगर तीनों में से किसी के साथ भी अगर हमारा गड़ बंदन हो गया कास तो पर समाजवादी और कॉंग्रिस के साथ तो फिर ये गड़ बंदन गड़ बंदन नहीं रहेगा ये महा गड़ बंदन हो जाएगा और महा गड़ बंदन कोई भी मानल समाजवादी के साथ महा गड़ बंदन हो गया तो सरकार उसकी आएगी कांग्रिस के साथ महा गड़ बंदन हो गया तो फिर हमारी सरकार है तो हमारी कोशिस तो हमारी सरकार लाने की ही है प्रात्मिक्ता तो इस तरीके से बात को आगे बढ़ाया जाएगा तो अभी प्रात्मिक्ता अदिवेश्णों की नहीं है बदल गही है अभी प्रात्मिक्ता और आने वाले दस साल में इस देश की हम ही प्राथमिक्ता होंगे ऐसा मेरा मानना है धन्यवाद धन्यवाद सहब प्रास्ताविक में आपने बामसे एवं अंदोलन की गतिविदियों के बारे में जान करी दी इस अधिवेशन के उद्घाटन करने के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ इस अधिवेशन के उद्घाटक मान्यवर इंजिनियर शाम सीह कमबोज ट्रस्टी एवं ट्रेजरर दा ऑस्ट्रिलियन सीक असोशेशन अस्ट्रिया इनसे अनुरोध है कि वो इस अधिवेशन में उद्घाटनी भाशन के रूप में संबजित करें प्ल्जाटक